हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। पिछले कुछ वीडियो से हम डिस्कस कर रहे हैं कि कैसे लर्निंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड उस लर्निंग को भी आप कौन से समय पे कौन सी लर्निंग करनी चाहिए उसके बारे में भी, उसके इंपॉर्टेंस के बारे में भी हमने डिस्कस किया। एंड उसके बाद में हमने ये डिस्कस किया कि कैसे हम ये पूरे लर्निंग जर्नी को शॉर्टन कर सकते हैं, कैसे हम बहुत ईजीली जल्द से जल्द क्रूशियल स्किल्स सीख सकते हैं जिसका इस्तेमाल हम अपने बिजनेस में, हम अपने करियर में करके उसे ज़्यादा से ज़्यादा रिजल्ट पा सकते हैं। अगर आपने उन वीडियोस को फॉलो नहीं किया है, क्योंकि ये स्टेप बाय स्टेप वीडियोस है इसलिए सीक्वेंस बहुत मैटर करेगा। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो मैं ऊपर आई बटन में या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी पूरी Playlist का लिंक दे दूंगा ताकि आप उन सबको स्टेप बाय स्टेप देख सकें। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही क्रूशियल एंड इम्पॉर्टेंट पीस, जो लास्ट पीस है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। एंड अगर ये आपने सही से नहीं किया तो पहले किए वाले सारे स्टेप्स का कोई फ़ायदा नहीं होगा, कोई मतलब नहीं होगा। वो जो स्किल्स आपने सीखी है या फिर जो भी लर्निंग की है, आपने टाइम इन्वेस्ट किया, मनी इन्वेस्ट किया, जो भी किया है, it will be all waste अगर आपने ये लास्ट स्टेप परफॉर्म नहीं की तो। और क्या है वो लास्ट स्टेप? वो है MassiveAction. अगर आप एक्शन नहीं ले रहे हो, जो भी आपने सीखा है, मान के चलिए आप बिजनेस करना चाहते हो, आपने सीखा है कि मार्केटिंग कैसे की जाए या फिर सेल्स कैसा किया जाए, तो अगर आपने जो भी स्ट्रैटेजी सीखी है, जो भी चीज़ें आपने करिकुलम में की है, वो अगर आप प्रैक्टिकली अपने ज़िंदगी में नहीं उतार रहे हो, उसका इस्तेमाल आप अपने बिजनेस के लिए नहीं कर रहे हो, तो वो स्किल्स वेस्ट है। आपने अपना टाइम भी गंवा दिया उसके पीछे, आपने अपना मे बी पैसे भी गंवा दिए उसके पीछे, एंड फिर भी आपका बिजनेस टस से मस नहीं हो रहा है और वो कहीं आगे बढ़ नहीं रहा है, क्योंकि आपने जो भी सीखा है उसके बारे में आपने कुछ किया ही नहीं आगे, आपने इम्प्लीमेंट ही नहीं किया। वो जहाँ पे आपने इम्प्लीमेंट नहीं किया तो आपको पता नहीं चला क्या चीज़ें चल रही है, क्या चीज़ें नहीं चल रही है, कहाँ पे हमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना चाहिए, कैसे और थोड़े अलग तरीके से वो जो हमने सीखा है उसको अप्लाई करना चाहिए एंड कैसे आगे बढ़ना है, कैसे आगे की राह निकलनी है। इसीलिए सबसे इंपॉर्टेंट है टेकिंग MassiveAction. जो भी आपने सीखा है उसके ऊपर आपको MassiveAction लेने हैं। मैसिव नहीं तो भी कम से कम स्टेप बाय स्टेप एक एक करके one step at a time का प्रिंसिपल अपनाते हुए आप एक्शंस लीजिए। One step at a time क्या है ये मैं आने वाले वीडियोस में आपको ज़रूर समझाऊंगा, बट अभी के लिए आप सिर्फ ये ध्यान में रखिए कि जो भी आप सीख रहे हैं उसके ऊपर प्लीज़ एक्शन लीजिए, छोटे से छोटा क्यों ना हो बट एक्शन लीजिए, उससे ही आपको रिजल्ट मिलेंगे, उससे ही आप आगे बढ़ेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आज के इस वीडियो से आपको कुछ वैल्यू मिली होगी। अगर हाँ तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do so. Like minded लोगों की कम्युनिटी बिल्ड करने के लिए हमने एक WhatsApp group भी तैयार किया है, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो, ऐसे ही बने रहिए आने वाले वीडियोज़ के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।